Welcome friends, सुस्वागतम दोस्तों। जब भी मरीज को एक से ज़्यादा ड्रिप लगती है या आईवी इंजेक्शन लगते हैं तो उस समय iv cannula लगाना बेहतर रहता है, जिससे कि बार बार मरीज को प्रिक नहीं करना पड़े। लेकिन जब iv cannula मरीज को लगाया जाता है तो मरीज को कई तरह की अलग अलग चिंताएं होती है, जैसे कि यह iv cannula लगाने पर उसको क्या क्या रिस्क हो सकती है, इस cannula को कब निकाला जाएगा और जब तक ये cannula लगा हुआ है तो उसे क्या सावधानी रखनी है। तो इसके लिए आप बिल्कुल चिंता नहीं करें, आप बिल्कुल ही सही वीडियो पाएँ। आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सभी बातों को जानेंगे जिससे कि iv cannula लगने के बाद आपको किसी प्रकार की टेंशन नहीं रहेगी। तो बिना समय गंवाए वीडियो को आगे बढ़ाता हूं। मैं हूं आपको होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज भी कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। iv cannula लगाने के बाद मरीज को जो सबसे पहली टेंशन होती, चिंता होती, वह होती इस cannula को लगाने के बाद क्या क्या रिस्क हो सकती है। तो उसमें सबसे पहली जो रिस्क होती है वह होती है उस पर्टिकुलर स्थान पर, उस पर्टिकुलर साइट पर इन्फेक्शन होने के डर। क्योंकि जब भी iv cannula लगाया जाता है, स्किन को तथा वेन को पंचर किया जाता है, जैसे कि जो ब्लड है डायरेक्ट ही एनवायरनमेंट के संपर्क में आ जाता है, तो बैक्टीरियल तथा वायरल इन्फेक्शन होने के डर होते हैं। इसी कारण से जब भी iv cannula लगाते हैं तो आपने देखा होगा सबसे पहले ही स्टाफ कॉटन स्वेब से आपकी उस पर्टिकुलर साइट को साफ करते हैं। वह कॉटन स्वेब स्प्रिट में डुबा हुआ होता है, जो एक एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन है, इससे कि वहाँ के जो माइक्रोब्स है वो हट जाते हैं और किसी प्रकार का इन्फेक्शन का डर नहीं रहता। दूसरी जो रिस्क है वह है वेन में इरिटेशन होने का। जब भी iv cannula लगाते हैं तो ज़्यादातर वह सिंगल प्रिक में लग जाता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि सिंगल प्रिक में वह प्रॉपर when नहीं दिखने के कारण नहीं लग पाता। तो यदि आपको एक से ज़्यादा अलग अलग जगह पर प्रिक करेंगे वो तो आप आसानी से जान पाएंगे, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि स्किन के अंदर तो प्रिक कर दिया, अब जो वेन थी वो स्लिप हो गई है, तो स्किन के अंदर ही उस नीडल को घुमाया जाता है, जिससे कि वो वेन में पर्टिकुलर पंचर हो जाए, वेन में वो cannula चला जाए। उस स्थिति में जो अंदर के टिश्यूज़ है बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं और डैमेज होने के कारण उनमें दर्द तथा सूजन होने लगती है, इरिटेशन होने लगती है। तो यह भी इसकी रिस्क है। अगली रिस्क है कि cannula का ब्लॉकेज भी हो जाता है। जब आपको ड्रिप लग रही है, रेगुलर ड्रिप लग रही है, किसी प्रकार की समस्या नहीं है, आपको इंजेक्शन लग रहा है, कोई समस्या नहीं है, लेकिन अगर एक से दूसरी ड्रिप के बीच में कुछ अंतराल है, जैसे 2-5 घंटे का, तो उस समय जो ब्लड का क्लोट है वह उस cannula के मुंह पे जम जाता है और कई बार अंदर भी जम जाता है, जिससे कि cannula ब्लॉकेज हो जाता है, बंद हो जाता है, वापस से ड्रिप नहीं लगा सकते। तो इस तरह से 2 से 3 अलग अलग प्रकार की रिस्क होती है जब cannula मरीज को लगाया जाता है। अगर आप यह cannula ट्रेंड स्टाफ के द्वारा लगवा रहे हैं तो आपको किसी प्रकार की समस्या नहीं है, वो सभी इन रिस्क को कवर करते हुए cannula को लगाते हैं।
अब जब ये cannula लगा है, दूसरा सबसे बड़ी चिंता रहती है कि इस cannula को कब निकलवाना चाहिए, क्या उसका प्रोसीजर है। तो सामान्यतः यह देखा गया जब भी cannula को लगाते हैं, अगर एक ड्रिप लगानी हो या एक तरह का इंजेक्शन लगाना हो तो cannula नहीं लगाते। पूरे दिन के लिए अगर ड्रिप लगाते, जैसे सुबह या शाम लगानी, दिन में 2 बार लगा रहे हैं, तो उस cannula को जब शाम को छुट्टी देते हैं तो उस समय निकाल लिया जाता है। लेकिन कई बार लंबे दिन का प्रोसेस चलता है, 2-3 दिन का, कई बार 5 दिन, 7 दिन, 10 दिन का, तो उस समय आप ध्यान रखें कि cannula को 3 दिन से ज़्यादा नहीं रखें। 3 दिन में के बाद में उस cannula को निकाल लेना चाहिए। कई बार देखा जाता है कि कुछ स्टाफ 7 दिन तक लगाने की सलाह देते हैं, लेकिन उस समय वह इरिटेशन करता है। 3 दिन में इसको चेंज कर लेना चाहिए। यदि cannula में क्लोट हो गया, एक ब्लॉकेज हो गया और इंजेक्शन पुश नहीं हो रहा है, तो उस समय भी इसको निकाला जाना चाहिए। जिस जगह पे cannula लगा हुआ है वहाँ पे अगर रेडनेस हो रही हो, ईचिंग हो रही हो, दर्द हो रहा है या स्वेलिंग हो गई हो, तब भी उस cannula को निकाल देना चाहिए। या cannula लगा हुआ है, आपने ड्रिप लगाई, अचानक से वहाँ पे स्वेलिंग आ गई, मतलब cannula आउट हो गया है, तब भी उस cannula को आपको निकाल देना चाहिए। और अगर आपका ट्रीटमेंट पूरा हो गया है तो उस cannula को आगे नहीं रखना चाहिए, ट्रीटमेंट कंप्लीट होने के बाद उसको निकाल देना चाहिए। तो ये अलग अलग कंडीशन होती है जब cannula को निकाला जाता है। जो सबसे बड़ी ड्यूरेशन की टेंशन होती है, कितने समय बाद निकालना होता है, वह होता है एक बार लगाने के बाद 3 दिन तक ही उसको यूज लेना है, 3 दिन के बाद उसको चेंज करना होता है, निकाल कर रख देना होता है। अब लास्ट जो चिंता रहती है वो होती है जब cannula लगा हुआ है, मरीज हॉस्पिटल में भर्ती है या कई बार वो घर पे भी उसको भेज देते हैं कि आईवी इंजेक्शन है लगाना है, आप घर पे भी लगा सकते हैं। तो उस समय उसको किस तरह से रखा जाए, उसका क्या क्या सावधानी रखी जाए जिससे कि cannula किसी प्रकार की समस्या नहीं हो। तो उसमें सबसे पहले तो cannula जहाँ पे लगा है उसको बार बार टच नहीं करें, उसको खींचे नहीं और उस जगह को सूखा रखने की कोशिश करें। साथ ही जब भी कोई स्टाफ आपको इंजेक्शन या ड्रिप लगाने के लिए आए तो उसको ज़रूर से याद दिलाएं कि cannula को टच करने से पहले अपने हाथों को अच्छी तरह से साफ़ कर लें, जिससे किसी प्रकार का इन्फेक्शन होने का डर नहीं रहे। साथ ही अगर आपका ट्रीटमेंट पूरा हो गया है तो तुरंत ही आप उस cannula को निकलवा लें। ऐसा नहीं कि आप सोचें 2-4 घंटे के बाद निकालेंगे, यह भी नहीं होना चाहिए। अगर आपको 7 दिन या 10 दिन तक अलग अलग ट्रीटमेंट चल रहा है तो जैसा हमने बात की थी, प्रत्येक 3 दिन के बाद cannula को चेंज करवाएं। साथ ही अपने डॉक्टर को पूछ कर ही उस cannula को निकलवाएं। और एक सबसे बड़ी बात होती है, जब cannula लगा हुआ रहता है तो मरीज को डर रहता है कि रात को सोते समय बाहर निकल जाएगा, तो उस समय बिल्कुल साफ कपड़े से उस cannula को बांध सकते हैं, जिससे कि कहीं पर टच होकर वो cannula बाहर नहीं आए। तो इस तरह से जब आपको cannula लगता है तो अलग अलग तरह की सावधानी रखकर cannula को अच्छी तरह से आप होल्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का यह वीडियो स्पेशली उन मरीजों के लिए था जिनको iv cannula लगा हुआ है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आपको कुछ राहत मिली होगी। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई दवा नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए स्वस्थ और मस्त रहें।